हेयर फॉल होने का सबसे मेन रीज़न ये है कि आप अपने बालों को साफ नहीं रखते। बाल साफ करना का मतलब ये नहीं कि बार बार बालों को शैम्पू से धोते बैठना, ऐसा नहीं रहता है। आपको बालों को धोने का एक रूटीन चाहिए और साथ ही में एक ऐसा प्रोडक्ट चाहिए जो आपके बालों को प्रॉपरली क्लीन कर सके। सबसे पहली बात, अगर आपके बाल साफ नहीं है तो अंदर हो जाता है डैंड्रफ, और वो डैंड्रफ क्या करेगा, अंदर आपकी स्कैल्प को बिगाड़ेगा, आपकी स्कैल्प को स्वेट कराएगा, उसके साथ स्टिंग कराएगा और उसी के साथ बालों को जड़ से वीक करा देगा। सो बेस्ट पार्ट, अगर आपको बाल बढ़ाने हैं तो मैं ऐसा एक रूटीन बताऊंगा जो आपको फॉलो करना है। जस्ट तीन स्टेप का रूटीन है, हफ्ते में तीन बार अगर आप फॉलो करोगे तो आप बहुत ही अच्छे बाल पाओगे। तो सबसे नंबर वन आपको क्या करना है, हफ्ते में तीन बार हेयर वॉश कीजिए। अगर आप प्रॉपरली हफ्ते में तीन बार हेयर वॉश करोगे, और हेयर वॉश करने की भी एक टेक्निक रहती है। बहुत से लोग गर्म पानी से हेयर वॉश करते हैं जो बहुत रॉन्ग रहता है। हमें गर्म पानी से हेयर वॉश नहीं करना है। ठंडी का सीजन हो, कुछ भी हो, गुनगुना पानी या जस्ट थोड़ा सा वार्म वाटर या रूम टेम्परेचर के पानी तक ही वो पानी को गर्म करिए, उसके साथ आप अपना हेयर वॉश करिए। बहुत से लोग ऐसा गरम गरम पानी जो अपने बॉडी के लिए सूटेबल रहता है वो हेयर पे डाल देते हैं, जिसकी वजह से उनकी स्कैल्प वीक हो जाती है और हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। तो वो एक चीज़ अवॉइड करिए। यहाँ पे एक और चीज़ है, आप बाल पोंछने का तरीका जो मैं बताने वाला हूँ, बट उसके पहले जब आप हेयर वॉश करोगे तो आपको कैसे करना है, आपको यूज़ करना है मार्स बाय जीएचसी का ग्रो बी शैम्पू। अब ये शैम्पू ऐसा, इसमें ऐसे कुछ इंग्रेडिएंट्स है जो आपके बालों को प्रॉपरली जो है अंदर से क्लीन करेंगे। आपको इसको यूज़ करने के लिए बहुत सिंपल तरीका है, ये ज़्यादा वेस्ट ना हो इसलिए यहाँ आप देख सकते हो कि जो है प्रॉपरली जो निकलने के लिए जो है दिया गया है ये जो ऊपर कह सकते हो टॉप, और मैं खुद इसे पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ। अभी ये क्या करता है कि आपको पहले इसका फोम करना है, हाथों में लेना है, इसका फोम करना है और फोम आपके बालों पे लगा देना है अंदर जड़ पे अच्छे से, जिससे क्या होगा कि आपको पाँच दस मिनट बाल वैसे ही छोड़ने हैं और फिर इसे धोना है। अब इससे क्या होगा, इससे आपके बाल जो है वो प्रॉपरली क्लीन हो जाएंगे, अंदर की स्कैल्प पूरी क्लीन हो जाएगी और आने वाले हेयर फॉल की जो प्रॉब्लम है वो रुक जाएगी। दोस्तों इतना पॉल्यूशन वाला माहौल हो गया है तो डैंड्रफ तो हर लोगों को, हर किसी को आना कॉमन ही है। तो अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करिए, अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करोगे तो आपके बाल जो है वो अच्छे से ग्रो भी करेंगे, नरिश भी करेंगे। अब ये हो गया, आपको रूटीन करना है हफ्ते में तीन बार, ये मस्त रूटीन फॉलो कीजिए। पर बाल पोंछने के समय आपको याद रखना है कि बाल टावल से ऐसा जोर जोर से नहीं पोंछना है। टावल लीजिए और ऐसे ऐसे प्रेस करिए, वो जो पूरा पानी है ना आपके बालों में जमा हुआ, टावल को एब्जॉर्ब करने दीजिए, खींचने दीजिए, ना कि आप अपने बालों का ऐसा ऐसा करिए। नहीं, ऐसा आप करोगे ना तो आपके बाल और डैमेज हो सकते हैं, जड़ और डैमेज हो सकती है, खास करके उन लोगों के लिए जिनकी उम्र थर्टी प्लस होते जा रही है। आपको हेयर फॉल इसी कारण होता होगा कि आप अपने हेयर को, अपने फॉलिकल्स को डैमेज करते रहेंगे एकदम हार्श वे में टावल घुमा के। आपको वैसा नहीं करना है, अच्छे से टावल लीजिए और वो ऐसे ऐसे प्रेस करिए, एब्जॉर्ब करने दीजिए वो पानी को टावल से, और अच्छी तरह आपका बाल क्लीन हो जाएगा मार्स का ग्रो भी शैम्पू यूज़ करके। अब आप कहोगे कि भाई हम तो ये करने रेडी है, बट अगर हमारे बाल ऑलरेडी झड़ रहे हैं या आधे से ज़्यादा टक्कल आ गया है तो हम क्या करें? आपको यूज़ करना है minoxidil मास्क का minoxidil solution. Minoxidil solution क्या रहता है? Minoxidil solution एक ऐसा सोल्यूशन है, स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन है जो आपके लिए, आपके जो बाल जहाँ पे झड़ते हैं आपको वहाँ ये लगाना है और कंसिस्टेंटली कंटिन्यूसली लगाना है, जिसके कारण क्या होगा, वहाँ की जो Hair Growth है वो अच्छे से आएगी। जहाँ पे Hair Growth रुकी हुई है, जहाँ पे hair follicles छोटे डैमेज है, या फिर जहाँ पे आप कह सकते हो कि आपके जो hair follicles है वो कच्चे रह गए हैं, मतलब उगने की राह में है बट उनको वो न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, तब ये minoxidil solution काम आएगा और आपके जो रुकी हुई बाल बालों की ग्रोथ है या फिर जो बालों की ग्रोथ चली गई है वो आना स्टार्ट करेगी। तो ये बहुत ही भारी सोल्यूशन है जब आपके हेयर फॉल की बारी आती है। तो ये दोनों प्रोडक्ट आपको आपके रूटीन में, hair care रूटीन में ट्राई करने चाहिए और रेगुलर हफ्ते में तीन या ज़्यादा से ज़्यादा दो बार आपके बाल जो है वो धोने पड़ेंगे अच्छे से। ये दो प्रोडक्ट आप अगर यूज़ करोगे तो आपको मैं अश्योरिटी देता हूँ कि आने वाले एक डेढ़ साल में आप ये कंसिस्टेंटली ये रूटीन फॉलो करोगे तो आने वाले एक डेढ़ साल में आपके बाल अच्छे दिखेंगे और आपकी कॉन्फिडेंस की जो लेवल रहेगी आपके बालों के ग्रोथ के कारण वो भी एक अलग लेवल पे चली जाएगी। दोस्तों आप कह रहे हो एक डेढ़ साल, देखो अच्छी चीज़ें बनने के लिए वक्त लगता है। जो लोग फटाफट कोई भी चीज़ के पीछे भागते हैं उन्हें हमेशा निराशा ही मिली है। इसीलिए अच्छी चीज़ यूज़ करो और थोड़ा अपने अंदर पेशेंस रखो, और आप जब पेशेंस रखते हो तब वो चीज़ जब बनेगी तब आप कहोगे कि वाह मेरे बाल इतने अच्छे बने गए, और आप इस वीडियो को क्रेडिट ज़रूर दोगे। तो ज़रूर मुझे बताइए आपकी क्या राय है। अगर आप ये प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो तो उसकी भी उसका भी कमेंट सेक्शन में आप मुझे बोल दीजिए। साथ ही मैं आपके लिए मैं एक ऑफर लाया हूँ। ये तो मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, ये एक पर्टिकुलर बॉक्स तो मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, बट अगर आपको ऐसा एक पूरा बॉक्स चाहिए तो उसका गिव अवे भी मैं लाने वाला हूँ आने वाले दिनों में, माने कि एक दो दिन में इसका गिव अवे मैं ला दूंगा और आपको बताऊंगा कि आपको इस गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना है। इस बॉक्स में आपको मिलेगा minoxidil solution जो आप यूज़ कर सकते हो और आपके बालों को जो आपकी रुकी हुई ग्रोथ है या फिर जहाँ पे आपके डैमेज बाल है आप वहाँ पे अच्छी सी ग्रोथ करवा सकते हो। तो ज़रूर और ज़रूर गिव अवे में पार्टिसिपेट करना होगा तो मुझे ज़रूर बोलिए कमेंट सेक्शन में। इसकी इन्फॉर्मेशन मैं अगले वीडियो में दूंगा या फिर मेरे इंस्टाग्राम पे दूंगा, तो नीचे मेरे इंस्टाग्राम पे जाइए और मुझे फॉलो करिए। Stay healthy, stay happy, bye bye, be motivated and thank you for watching. और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत।